So hello guys, Radhe Radhe, welcome to our kitchen. So hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सिंपल एंड मज़ेदार recipe. आज हम बनाने वाले हैं Punjabi-style chana daal with lauki. बहुत ही कम टाइम में बन जाती है, बहुत ही yummy बनती है। इसे आप राइस, चपाती या परांठा के साथ सर्व कर सकते हो। तो आइए करते हैं स्टार्ट। इधर मैंने एक बाउल ले लिया था Channa Daal, इसको अच्छे से मैंने वॉश करके सोक कर दिया था थर्टी मिनट्स के लिए। साइड बाय साइड मैंने इधर ले ली थी Lauki. Lauki को वॉश करके मैं कर रही हूँ इसको पील। और जो Lauki नहीं खाता गाइस वो इस तरह से बनाएं, एक बार ट्राई करें Channa Daal के साथ, बहुत ही yummy बनती है। पील करने के बाद मैं इसको कट कर रही हूँ स्मॉल पीसीज में, कुछ इस तरह से, ये देखिए। सो Lauki को कट करने के बाद मैंने इधर रख लिया था कुकर। कुकर में मैंने ऐड करा है सरसों का तेल, आप जो भी ऑयल चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ क्यूमिन सीड्स एंड उसके बाद मैंने पिंच ऑफ हींग इसमें डाला है, अगर आप चाहो तो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने करी लीव्स डाली हैं। करी लीव्स पर्सनली मेरे को गाइस इसमें बहुत अच्छी लगती है इस दाल में। उसके बाद हम ऐड कर रहे हैं अपना जो हमने घिया कट करा था, इसको हमने थोड़ा सा भून लेना है घिया को, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद हमने जो दाल सोक करी थी उसको हमने ऐड कर देना है। सो मिक्स करके हमने इसमें कुछ ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करने हैं। इसमें हम ऐड कर रहे हैं सॉल्ट एंड टर्मरिक पाउडर। बाकी मसाले हम यूज़ करेंगे जब हम तड़का रेडी करेंगे। मिक्स करने के बाद हम ऐड कर देंगे इसमें वाटर। वाटर ऐड करने के बाद हमें इसे लिड को बंद कर देना है और विसल करवाना है। सेवन एट विसल्स करवानी पड़ेंगी इसमें। मीडियम फ्लेम पे हम ये विसल्स करवाएंगे साइड बाय साइड जब तक दाल रेडी हो रही है। इधर मैंने रख लिया था पैन और ऐड कर दिया था ऑयल, और एक टोमेटो मैंने कुछ इस तरह से क्रश कर लिया था। अगर आप चाहो तो आप इसमें अनियन ऐड कर सकते हो, बट मैं इसमें अनियन का यूज़ नहीं करती। इसके बाद मैंने ऐड कर दिया ये टोमेटो यहाँ पे, इसको थोड़ा सा भून भून लेंगे हम। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रेड चिली एंड धनिया पाउडर। थोड़ा सा सबसे पहले मैंने सॉल्ट डाला है, इसका हम ध्यान रखेंगे क्योंकि हमने दाल में भी सॉल्ट डाला है तो उस हिसाब से ही डालें। उसके बाद मैंने ऐड करा कसूरी मेथी एंड गरम मसाला। गरम मसाला भी आप टोटली स्किप कर सकते हैं क्योंकि गर्मी का टाइम है, कई बार गरम मसाला सेट नहीं आता। सो इधर मेरी दाल भी हो गई थी रेडी। देखिए कितनी मस्त लग रही है दाल। सोक करने से क्या है, एक तो विसल कम लगती है, प्लस बहुत ही घुली घुली बनती है दाल। इसमें हमने ऐड कर दिया था अपना तड़का।
So guys, Punjabi-style chana daal with lauki बन के बिल्कुल रेडी है। तो आइए इसको कर लेते हैं सर्व। मैंने इसको राइस के साथ सर्व करा था, और आप चाहें तो चपाती या परांठा के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं। So thank you guys, thanks for watching. Please like, share and subscribe spice and cook with Heena. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। रात।